Hello and welcome to my channel. मैं एना फॉर bcom स्टूडेंट। मैं आज आपके लिए एक मज़ेदार सी वीडियो लेके आई हूँ जिसके अंदर हम करेंगे स्कोप ऑफ digital marketing. इसके जो पहले के टॉपिक थे digital marketing का इंट्रोडक्शन और इवेल्युएशन ऑफ digital marketing, ये मैंने पिछली वीडियो में करवाया है। अगर जिसने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं मेरे चैनल पे। इसके बाद अगर आपको किसी और सब्जेक्ट के bcom से के नोट्स चाहिए हैं जिनकी आपको बुक अवेलेबल नहीं होती है, तो मैं आपको उनके उन सब्जेक्ट की नोट्स अवेलेबल करवाऊंगी जिनकी आपको बुक मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं होती है। जैसे digital marketing हो गया, सर्विस मार्केटिंग हो गया, उसकी भी वीडियो मेरे चैनल पे आती है। digital marketing fifth सेम का सब्जेक्ट है, bcom के अंदर आता है। आज हम शुरू करेंगे scope of digital marketing. Digital marketing की क्या-क्या स्कोप होते हैं। अब digital marketing होती क्या है वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। अब इसके स्कोप हैं तो social media and beyond more than half of consumer discover companies through social media news feeds. इसका मतलब क्या हुआ कि digital marketing मतलब डिजिटल तरीके से मार्केटिंग करना, अब सोशल मीडिया के थ्रू मार्केटिंग करना। अब ज़्यादातर जो कंज्यूमर हैं वो सोशल मीडिया पे जुड़े हुए हैं, तो सोशल मीडिया पे जुड़े हुए हैं तो सोशल मीडिया पे उनको मतलब अच्छे से मार्केट, अच्छे से जो भी प्रोडक्ट चाहिए होता है वो अवेलेबल हो जाता है। तो उसके कारण digital marketing बढ़ती जा रही है आज की टाइम पे। आज की जो जनरेशन है वो digital marketing ही यूज़ करती है। हर लोग मतलब किसी को कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको शॉपिंग करनी है आप घर बैठे कर सकते हैं, आपको खाना है ऑर्डर करना है वो आप घर बैठे कर सकते हैं, आपको बिल पे करने हैं, आपको रिचार्ज करवाना है, आप सब हर एक चीज़ आप घर पे बैठे कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा स्कोप है digital marketing के। इसके बाद है companies can reach almost million customers view Instagram along and more than a million business use Facebook to connect with consumer. Million से ज़्यादा आज का, आज तो अब तो कस्टमर्स मतलब ज़्यादातर लोग इंस्टाग्राम पे हैं, फेसबुक पे हैं, तो मिलियन बिलियन मतलब बहुत ज़्यादा कंज्यूमर इंस्टाग्राम और फेसबुक यूज़ करते हैं। तो इंस्टाग्राम और फेसबुक बहुत ज़्यादा मिलियन कंज्यूमर यूज़ कर रहे हैं। तो अब अगर किसी भी कंपनी को अपना प्रोडक्ट सेल करना है तो वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डालती है, तो उससे जो कंपनीज हैं वो मिलियन कंज्यूमर तक पहुंच जाती है, वो आसानी से उनको रीच। उसके बाद है companies leverage social media platform both business to business and business to consumer digital marketing companies.
अब कंपनीज़ लीवरेज इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी मतलब सोशल मीडिया के थ्रू दोनों चीज़ों से जुड़ सकती है। सोशल मीडिया मतलब कंज्यूमर से भी जुड़ सकती है और बिज़नेस से भी जुड़ सकती है। ये business to business and consumer, business to consumer. अब हम करेंगे बिज़नेस टू बिज़नेस। अब किसी बिज़नेस को बिज़नेस से जुड़ना है, मतलब एक बिज़नेस जुड़ना चाहता है दूसरे बिज़नेस के साथ। जैसे अब कोई वोडाफोन जुड़, वोडाफोन खरीदी थी शायद, मुझे पता नहीं है, लेकिन मतलब एक एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद लेती है या बिज़नेस से जुड़ जाती है कि हम पार्टनरशिप में काम करेंगे इस टाइप से, तो बिज़नेस टू बिज़नेस हो गया। तो इसके अंदर है to generate leads B to B markets are active on social media platforms. मतलब बिज़नेस भी, एक बिज़नेस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे एक्टिव होगा, दूसरा बिज़नेस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे एक्टिव होगा। तो and social media platform like like Dean and Twitter, जैसे like been and Twitter, they also often rely on PC companies to reach their target audience without spending the much money. मतलब ये बिना अपनी मनी को स्पेंड किए मतलब बिजनेस टू बिजनेस जुड़ जाते हैं ट्विटर और लाइक भी। इसके बाद है business to consumer. Business to consumer के अंदर क्या होगा कि बिजनेस जो मैन है, जो कंपनी है, वो कंज्यूमर से कैसे जुड़ेगी। तो जो कंपनी है वो कंज्यूमर से कैसे जुड़ेगी? Through Facebook, through Twitter, Twitter through Instagram. Facebook के ऊपर पोस्टर ऐड डाल के, ट्विटर पे ऐड डाल के, या फिर इंस्टाग्राम पे कोई ऐड डाल दी है, स्टोरी डाल दी है, उससे बिजनेस जो है, जो कंपनी है, वो कंज्यूमर तक जुड़ सकती है। B to C markets focus on improving brand awareness and attracting customer to their website and product using social media platform. जैसे कि मतलब अब आप किसी बंदे को एक को फॉलो करते हैं और वो आपकी जो आ, कोई ब्रांड की प्रमोशन कर रहा है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक पे पेज के ऊपर उसका फ़ोटो है, या फिर ट्विटर पे है, या फिर इंस्टाग्राम पे पेज पे कोई वो है, तो उससे आप अट्रैक्ट होते हैं कि भाई ये तो लेना चाहिए, ये ये मतलब जो उनके फ़ैन होते हैं वो उसी प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं जो वो उन जिनकी वो ब्रांडिंग देखते हैं। तो उसी तरीके से बिजनेस टू कंज्यूमर के अंदर क्या होगा कि जो बिजनेसमैन है वो कंज्यूमर से आसानी से जुड़ जाता है through digital marketing, through social media sites. इसके बाद हम करेंगे analyse demand for digital market. तो उसी प्रोडक्ट को खरीदते हैं जो वो उन जिनकी वो ब्रांडिंग देखते हैं। तो उसी तरीके से बिजनेस टू कंज्यूमर के अंदर क्या होगा कि जो बिजनेसमैन है वो कंज्यूमर से आसानी से जुड़ जाता है through digital marketing, through social media sites.
इसके बाद हम करेंगे analyse demand for digital marketing services. हम कैसे डिमांड को एनालाइज करेंगे कि digital marketing के अंदर कितनी डिमांड है, उसको हम कैसे एनालाइज करेंगे digital marketing की कितनी डिमांड है। सबसे पहला स्टेप है to analyse demand you should estimate the market's potential size for your product और services to get an idea of your market share. सबसे पहले हम एनालाइज करेंगे कि आपकी जो मतलब आपका कितना पोटेंशियल पोटेंशियल है, आप कितनी सर्विस प्रो, प्रोवाइड करवा सकते हैं, किस टाइप का प्रो, आप प्रोडक्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं, किस टाइप का प्रोडक्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं, किस टाइप के आप सर्विस प्रोवाइड करवा सकते हैं। उसका मतलब आप पहले मार्केट के अंदर देखोगे कि आप किस तरह के तरीके के आप प्रोडक्ट और क्वालिटी प्रोवाइड करवा सकते हैं। पहले हमें एनालाइज करनी पड़ेगी किस प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा मार्केट के अंदर है। जिस प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा मार्केट के अंदर होगी तो आप उसी तरीके का प्रोडक्ट आप उसके अंदर सेल करेंगे या उसकी मार्केटिंग करेंगे, digital marketing करेंगे। इसके बाद है सेकंड स्टेप है identify the specific market that you would like to target. फिर आप आइडेंटिफाई करेंगे एक स्पेसिफिक मार्केट, एक जैसे एक प्रोडक्ट या एक ब्रांड कि हम इसकी ये टारगेट है हमारा, ये हमें अचीव करना है। इसके बाद है step three, assess the stage of the business cycle in your market. फिर हम मतलब स्टेज वाइज जो बिजनेस साइकिल है उसको चलाएँगे मार्केट के अंदर जो है, मतलब हमें पता लगाएँगे कि भाई किस तरीके से एक्सेस करेंगे उसको, रनिंग उसमें लाएँगे। उसके बाद the company develops a product that meets a niche in the market. उसके बाद है जो कंपनी है वो डेवलप करेगी ऐसी चीज़ जिससे जो आप उनका टारगेट है, जो अपना टारगेट है उसको अचीव कर सके। उसका फिफ्थ स्टेप है projecting of a company available to generate profit to grow. फिर कंपनी एक प्रोजेक्ट तैयार करेगी कि हमें जनरेट कैसे करना है प्रॉफिट, ग्रो कैसे करनी है। इसके बाद सिक्स स्टेप है, सिक्स एंड लास्ट स्टेप है एनालाइज द कंपटीशन. फिर जो कंपटीशन है मार्केट के अंदर, भाई कितना कंपटीशन है, हम अगर ये प्रोडक्ट उतार रहे हैं मार्केट के अंदर या मतलब जैसे कोई भी सोशल मीडिया के थ्रू, तो अपने कंपटीशन कितना है, किस टाइप के प्रोडक्ट, मतलब इस टाइप के प्रोडक्ट और भी हैं, तो फिर भाई हमारा कंपटीशन ज़्यादा है कम है, उसको एनालाइज करेंगे। अपने कंपटीशन कितना है, किस टाइप के प्रोडक्ट, मतलब इस टाइप के प्रोडक्ट और भी हैं, तो फिर भाई हमारा कंपटीशन ज़्यादा है कम है, उसको एनालाइज करेंगे। आज की वीडियो में हमने पढ़ा है scope of digital marketing and demand को कैसे एनालाइज करेंगे, digital marketing की डिमांड को, ये आज की वीडियो में हमने पढ़ा है।
ये जो है, ये digital marketing की फ़र्स्ट यूनिट है, जिसके पहले तो पहले जो टॉपिक हैं इवोल्यूशन और मीनिंग, वो मैंने पहले वीडियो में कवर किए थे पार्ट वन में। इसके बाद आज की वीडियो में हमने कवर किया है scope of digital marketing and analyse demand for digital marketing services. अब हम कल की वीडियो में कवर करेंगे digital marketing environment and career in digital marketing. तो अगर आपको मेरा नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। Thank you for watching my video.